यह चेक करें आग गजब नजा रहे हैं और बारिस वाला मौसम है हलकी सी दूप भी आ गए है दोस्तों तो स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल पिलीभीत का शुभम है दोस्तों मैं हूँ सुभम परजापती आपका अपना छोटा भाई सीधे पिलीभीत से और अभी इस बक्त मैं हूँ दहरादून में और आज का ब्लॉग बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि हम जा रहे हैं पहाडों पर घूमने के लिए और मौसम आप लोग देखी सकते हैं कितना खतरनाक हो रहा है बारिस वाला मौसम इधर तो बारिस नहीं पढ़ रहे हैं अच्छी ख और यह चेक करें गाइज वैदर कितना खुबशूरत है और अभी हम लोग नीचे जाने वाले हैं सैसधारा जो की बहुत ही सुंदर जगह है तो साइध नीचे आप लोगों को नदी उधर दिखाई दे रही होगी वो रही नीचे नदी तो अभी उधर ही चलके मिलते हैं औ और फोड़ा सा उधर का भी कुछ व्यू दिखाते हैं बाकी यह रहे अरविंद बाइक मोडी मुशाफिर इनका भी ब्लॉग आएगा यहां का जरूर देखना लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूना और सुर मेरे को मेले के आणवार यहां पर बिलकुल और वो रही अपनी बाइक तो चलिए अब मिलते हैं आगे चलते हैं क्याँ में जरूर यहां पिलेक के जारे का जरूर यहां पर ब मेरे करते हैं हम लोग बस स्ट्रेंड आचुके हैं यह रहा यहां का बस स्ट्रेंड तो दोस्तों आप चढ़ाई स्टार्ट हो चुकी है जैसा कि आम लोग देख सकते हैं पीछे भी थी बट यहां कुछ जादा ही पड़ रहे हैं क्योंकि अभी हम तीन सवारी हैं और साथी साथ प्लैटिना बाइक है तो समझ सकते हैं आप लोग और यहां पर यह टोल टेक्स पड़ता है यह लोग 10 रुपए लेते हैं बाइक का बाकी कार बगेरा का तो 60-70 रुपए बाकी यह व्यू देख सकते हैं उपर साइड में मकान बगेरा बन रहे हैं और इधर सहस्दारा गुफ दिखाएंगे जो आपने पहले कभी नहीं देखी होगी यहां पर साइसधारा में तो चलिए ऊपर थोड़ा सा और आगे दिखाते हैं आप लोगों को सुन्दर सब प्यारा सब व्यू बने रहे हैं इस ब्लॉग में परली हम लोग आ चुके हैं यह देखें यहां का व्यू करें तगडी लैंडसलेब रकी हैं अब वह रही वह जगह जाहर पिसली वर महहते हैं उसके अब लेकि लैंडसलेब के ब्लॉट में ब्लॉट चलिए मैं आपको थोड़ा सा और ओपर लेकर चलता हूं और यह ओफ रोड आप लोग देख सकते हैं तीन सावारी पर बहुत ही हम लोगों को बाकि यह आप लोग देख सकते हैं साइड में खेत बने हुए हैं पहाड़ों पैसे खेत बने हुए होते हैं और लोग ऐसे ही खेती करते हैं हम लोग अभी काफी उचाई पे पहुंच चुके हैं वो नीचे आप लोग नदी देख सकते हैं कितनी गहरी यहां से पढ़ रही है तो समझ सकते हैं आप लोग अभी हम लोग उचाई पे हैं काफी और अभी हम लोग आगे और जा रहे हैं आपको दिखाएंगे वहाँ का कुछ व्यूद कि यह चेक करें अप लोग क्या लोकेशन है हम लोग साइसदारा तो बहुत बार आए थे बट इधर कभी नहीं आए यह लगए चार-पास किलोमेटर उपर का व्यू है और यह देखिए क्या गजब नजा रहे हैं और बारिस वाला मौसम है हल्किसी दूप यह आगे बट उप और अभी देख सकते हैं कितना मैंकर वाला बादल है तो कभी भी बारिस पढ़ सकती है और यह लोकेशन आप लोग एग बढर चेक करें यहां नीचे यह देख सकते हैं और वह सामने साइसदारा नदी बह रही है और उपर साइड में है धनोल्टी और यह रही हमारी बाइक तो आज हम इसे भी घुमाने ले आए इधर पहाड पे तो देख सकते हैं ये प्यारा सब व्यूँ सो दोस्तो अब हम आपको लेकर चल रहे हैं नीचे की तरफ जैसा कि मैंने अभी उपर से तो लोकेशन आपको दिखा दी बट नीचे से कैसे दिखाई पड़ती है वो लोकेशन अभी हम लोग नीचे चल रहा है और अभी हम लोगों को थोड़ा सा पहाड उतरना है नीचे के लिए तब जाकर वो नीचे साइड में लोकेशन जो दिख रही थी हम वहाँ पहुँचेंगे लगवग है एक डेड़ किलो मेटर यहां से वाकी यह प्यारे प्यारे विव आप लोग देखिए और थोड़ा आनंद उठाईए और अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करिए शेर करिए और प्यारा से कमेंट करिए तो चलिए पहुंचते हैं आगे सो गाइज यह चेक करें नीचे आप लोग देख सकते हैं वहाँ पे कुछ लोग नहा रहे हैं यह देख सकते हैं आप लोग तो उचाही बहुत ही जादा है और हम अर्विन को लास्ट ल चलिए अभी और आगे आपको दिखाते हैं इदर का कुछ व्यू कितों लाग रोड़ा है यह दोस्ता फाइलली हम लोग आचुके हैं इदर क्या तगड़ा है विव है यहां से यह देखिए और यह तकड़ा विव है अल्सिमेट यह देखो क्या मस्ते बहुत खतरनाग रास्ते हैं यह देख फारेया जाए विव कितना ही उल्टेमेट विव यहां से हो वो मैं गवाड एक तीपती जंडी इस साइट पे कि सामने दंदंवाले पाहड ऐससा हां ऊसाइड आपकना उसा जलिए यहां से नहोते गार देखा इदर क्योंकि इदर उपर कभी आया नहीं और यह चेक करें यहां पर एक दो दुकाने भी है खाने पीने के लिए चेंजिंग रूम नहाने के लिए और सामने भी एदर एक बनीवी क्यों वेकरा मिल जाएगा बाकि इदर काम चल रहा है और कल रात बारिश पढ़ है नदी का और पानी गंदा भी है क्योंकि मलवा भी आया है साथ में तो देख सकते हैं बाकि उपर वो रहा एक रिजॉर्ट बना हुआ है और वो उपर रास्ता है जहां से अभी हम लोग आये थे और यहां से हम लोगों ने नीच लिया वो रही हमारी बाइक तो यह एक वार ओबराल व्यूं आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा है तो एक वार इधर जरूर आए और यह सुर्फ बाइक वालों के लिए है पिक्निक स्कॉर्ट यह जगह क्योंकि यह साह जारा से तीन्चा क्रोमेटर उपर साइड के लिए है यह काफिस प्यारी ल और के अधिया साइड कि अधिया जया थे जगए है यह है तो एक यह है यह है यह है कि कॉरी खाएड की और को सुर्ट वारी वर सिप प्यार्श दोंकि यहीर खंब भीर चुर्ट रचे टीचा लुश्यलत वच बाव में अवरा बाव ग्यारल गह है कि यह पावर दो दोने तो फाइनली अर्व हम नाने के रेडी हो गए है और पीछे देखते हैं स्विमिंग सूल बना हुआ है और इसमें हम दाइट और दी लोग ना रहे हैं बहुत सारे तो चलिए दुखी लगाते जाएट पाइट आजे पाइट नाने वाले देखेए पत्थर बहुत जाद है लगाएट अबर बहुत साथा है थो इस वाले तुदिण खुल है बहुत जाद है मिट्दी है लुछे नहीं है जाद है फ़ाट जाद लग रही है लुँ! आईहों माली का इवता है कोदी को आप आप आपञा तरे हल असज युवए, युशिटाना है आप ले लोग कुछी दी गरतो हुशेजा आप आप आपके अप आप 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 माली को आप अभी, तरे ने दी वेरी यह देखिए इसे कितने जादे मज़ा आ रहे हैं यह क्या कहना चाहोगे यहां के बारे में बहुत ही मज़ा आ रहे हैं जैसा कि देख सकते हैं इधर आफ लोग यह हमारा इंजॉइमेंट सारा हो चुका है बाकि यह देख सकते हैं और फिर से लोकेशन और यह रही है मरी बाइक और यह सारे लोग और वो सामने के लिए है उदर रोड तो अभी चलिए निकलते हैं और दिखाते हैं आगे का कुछ ठोड़ा सब व्यूँ तो जैसा कि देख सकते हैं अप लोग हम घूम कर जा रहे हैं पापस और सैजदारा जो में पॉइंट है पिकनिक पॉइंट वो अभी आगे है काफी तो हम लोग सैजदारा में सैजदारा जो था वहां से काफी उपर गये दें और वियू यहां से तो बड़े खतरना खतरना गया है मैं इदर फर्स टाइम आया हूं तो बहुत ही जादा अच्छा लग रहा है और बाकी आप लोग इस प्यारा से वियू को करो इंजोए और वो सामने आपको दिखाई दे रहा होगा उधर साही बा और व्लोग अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना शेयर करना कमेंट करना और अपने सभी दोस्तों को इस व्लोग के लिए शेयर करना तो मिलते हैं ऐसे किसी दूसरे व्लोग में तब तक लिए बाबाए